हेलो दोस्तों, काइनमास्टर सीरीज का ये Part-7 वीडियो है और लास्ट वीडियो है। इसके बाद आपका काइनमास्टर सीरीज में कोई भी वीडियो नहीं बचता। यदि आपने भी फर्स्ट से लेकर के सिक्स लेवल तक का आपने पार्ट नहीं देखा है तो उसे देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, जो कि Kinemaster Episode के नाम से, वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। दोस्तों इसमें मैं बात करने वाला हूँ क्रोमा की के बारे में। क्रोमा की होता क्या है और अपने वीडियो का background कैसे रिमूव कर सकते हैं, इस टॉपिक में मैं पूरी बात करने वाला हूं, तो इसलिए इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा। जनरली इस वीडियो में मैं दो टॉपिक्स पे ज़्यादा बात करने वाला है। एक अपने वीडियोज़ का background कैसे रिमूव कर सकते हैं, दूसरा Text Color Animation videos कैसे बनाते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Text Color Animation आ रहा है, तो इस तरीके का वीडियो कैसे बना सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष प्रजापति, आप देख रहे हैं MKSSP YouTube channel. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने काइनमास्टर एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। उसके बाद क्रिएट न्यू पे क्लिक करके मैंने एक्सपेक्टेड रेशियो लेकर नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल लेने के लिए बोल रहा है, तो मैं यहाँ पे कोई एक फाइल ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे वीडियोज़ वाले सेक्शन पे गया, उसके बाद यहाँ पे एक अपना फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने background के लिए एक फ़ाइल यहाँ पे ले लिया है वीडियोज़ के रूप में। आप भी इसी तरीके से कोई background लगाना चाहते हैं अपने वीडियो में तो आप उसे यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप लोगों को सबसे पहले ये बता दूँ क्रोमा की होता क्या है। क्रोमा की जनरली आप यदि कोई एक यहाँ पे लेयर सेलेक्ट करते हैं तो उस लेयर के background को रिमूव करने के लिए क्रोमा की का यूज किया जाता है। तो यूज कैसे करना है उसी चीज़ को मैं बता रहा हूँ। तो जैसे पहले आपने कोई फाइल सेलेक्ट कर लिया है, फाइल सेलेक्ट करने के बाद ये फाइल background का काम करता है, इसमें हम क्रोमा की नहीं लगा सकते। लेकिन क्रोमा की हम किस में लगाएंगे, जैसे मैंने एक वीडियो अपने लिए रिकॉर्ड किया है, मैं ग्रीन पर्दे पे वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो उसे यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट कर लिया है। तो आपको क्या करना है, जिस वीडियो का आपको background रिमूव करना है उस वीडियो को आपको हमेशा ग्रीन पर्दे पे ही शूट करना है। आप किसी अलग कलर वाले पर्दे पे भी शूट कर सकते हो, लेकिन ग्रीन पर्दा इसके लिए ज़्यादा ही इफेक्टेड होता है, काफ़ी बेस्ट होता है, इसलिए ग्रीन पर्दे का ही यूज भी किया जाता है। तो जैसे भी मैंने यहाँ पे लिया और उसके बाद इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं क्रोमा की का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जैसे कि मैंने प्रीवियस एक चैप्टर में बोला था कि क्रोमा की का यूज बाद में जानेंगे, तो उस क्रोमा की का यूज मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनेबल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो इसे मैं सबसे पहले इनेबल कर देता हूँ। इनेबल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं background रिमूव हो चुका है, लेकिन अभी इसमें काफ़ी सारे सेटिंग्स भी बाकी हैं। तो अभी मैं इसे ऑफ करके दिखाता हूँ। तो ऑफ करने के बाद आप देख सकते हैं background आ जाती है और ऑन करने के बाद background चला जाता है। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारी सेटिंग्स में देख सकते हो, यहाँ पे इसके कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। जैसे मैंने इसकी कैपेसिटी को बढ़ाया तो आप देख सकते हैं फिफ्टी परसेंट करने पे कुछ ऐसा आ रहा है। तो इसमें क्या होता है, स्लाइड करके आपको सेटिंग सेट करना होता है कि किस पे ज़्यादा बेस्ट आ रहा है, background किस पे रिमूव हो रहा है। आपको ध्यान देना है कि जब आप वीडियो शूट करते हो तो पर्दे का कलर बिल्कुल एक होना चाहिए, यानी लाइटिंग उसमें परफेक्ट होनी चाहिए, लाइटिंग में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब दूसरी यहाँ पर नीचे वाला जो ये रो है, लाइन है, इससे भी इसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो यहाँ से इस तरीके से सेट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं की कलर आ रहा है। की कलर पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कलर चेंज करने के लिए दे रहा है। जैसे मैं यहाँ पे रेड कर देता हूँ तो रेड करने के बाद इसका मतलब क्या होता है, रेड कलर का यहाँ पे जो भी इफेक्ट्स होगा उसे क्या करेगा, रिमूव कर देगा। तो की कलर ऑटो होता है जनरली, ये ऑटो अपने तरीके से यहाँ पे ले लेता है, तो आपको इसको ज़्यादा छेड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर भी अपने की कलर में जा करके कोई अलग-अलग कलर सेलेक्ट करके आप यहाँ पे background को रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डिटेल कर्व का ऑप्शन आ रहा है। यदि इन दो सेटिंग को करने के बाद भी आपका यहाँ पे background अच्छे से रिमूव नहीं हो पा रहा है तो आप डिटेल कर्व का सहारा ले सकते हैं। इस पर क्लिक करना होता है और कर्व को धीरे धीरे यहाँ पे डाउन कर सकते हैं। डाउन करने के बाद यहाँ पे डिटेल कर्व पे बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद ये फर्स्ट वाला जो इफिशियंसी दिया है इसे हम लोग माइनस करते हैं। माइनस करने के लिए यहाँ पे आप यदि जनरली टाइप करते हैं, बस केवल टैप टैप करके यदि टैप करते हैं तो भी यहाँ पे माइनस होते जाता है, यदि इधर टैप करते हैं तो प्लस होते जाता है। तो ऐसे सिंगल सिंगल आपको टैप करना है। टैप करके इसकी इफिशियंसी को घटा बढ़ा करके अपने तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो इस तरीके से अपने वीडियो का background रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद इसे जहाँ पे भी सेट करना हो, इसे छोटा स्मॉल में करना हो तो स्मॉल में कर सकते हैं, बड़ा करना हो तो बड़े में करके इसे जहाँ पे लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से background को रिमूव करता हूँ और रिमूव करके यहाँ पे सेट कर पाता हूँ। उसके बाद आप लोगों को मैं बता दूँ, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया था कि दो चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ कि कलर एनिमेशन टेक्स्ट और background कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपने वीडियो का background रिमूव करके दिखा दिया। यदि आप कलर एनिमेशन टेक्स्ट वीडियो बनाना चाहते हो, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, यदि इस तरीके का कलर एनिमेशन टेक्स्ट आप बनाना चाहते हो तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, उसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके देख सकते हो। इसमें मैं ज़्यादा बातें करके आपका टाइम ख़राब नहीं करना चाहता हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये आपको स्टेप्स समझ में आ गया होगा और आपको कैसे करना है वो भी समझ में आ गया होगा। दोस्तों जो मैंने काइनमास्टर का सीरीज चालू किया था वो वन पार्ट से सेवन पार्ट तक है। यदि आपने प्रीवियस चैप्टर को नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिएगा। यदि आप पूरे पार्ट्स को देख लेते हैं वन बाय वन और step by step full videos को देख लेते हैं तो आपको एडवांस लेवल की वीडियो एडिटिंग आ जाती है।
दोस्तों यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। दोस्तों यदि आपने पूरा वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखा होगा तो वीडियो आप लोगों को क्लियर ही समझ में आया होगा, आशा कर सकता हूँ।
तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार विजिट हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये काइनमास्टर का लास्ट एपिसोड था। अब इसके बाद यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम्स रह जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं उस पर एक पर्सनली वीडियोज बना करके अपलोड कर दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट टेक्निकल जानकारी वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।